हेलो फ्रेंड्स वेलकम तो माई चैनल फ्रेंड्स देखो आज एक बहुत ही आसान नीटिंग पैटर्न लेके आई हूँ देखिए दिखने में खुब सूरत है और बनाने में भी बहुत ही इजी डिजाइन है टोटल सिक्स रो का फ्रेंड्स से डिजाइन है और डिजाइन को आप और प्रोजेक्ट पर अप्लाई कर सकते हो आप किसी भी स्वेटर पर आप इस डिजाइन को बना सकते हो जैसे की जैन्ट स्वेटर पर आप इसे बनाईए या लेडिस पर या बेबी प्रोजेक्ट पर आप इस डिजाइन को बना सकते हो छेसलाई का डिजाइन है और ड बेक साइड से भी बहुत सुन्दर दिखाई देता है यह इसका राइट साइड यानि फ्रंट साइड है तो चलो बनाना शुरू करते हैं देखो मैंने इस पर बारा फंदे लिए हैं 12 स्टिचे इस त्री के मल्टिपल पर हमने जैसे मैंने पहले भी आपको बिताया था तीन के एक फंदा उल्टा बनाएंगे धागा पीछे करेंगे दो फंदे सीधे बनाएंगे विके एच के छोड़के एक सीधा एक उल्टा और दो सीधे जो यह तीन फंदे बनाए हैं इन्ही तीन फंदों को हमने पूरी स्लाइप पर रिपीट करना है एक फंदा उल्टा दो फंदे सीधे बनाएंगे फिर एक फंदा उल्टा बनाएंगे दो फंदे सीधे बनाएंगे एक फंदा उल्टा बनाएंगे और एज स्टीच को सीधा बनाएंगे तो यह हमारी फॉस्ट रो इस तरह से हमारी ओवर होगी ठीक है अब देखें सेकेंड रो बैक साइड दागा पीछे करेंगे एक फंदा सीधा बनाएंगे और दो फंदे उल्टे बनाएंगे एक और दो फिर दागा पीछे करेंगे एक फंदा सीधा दो फंदे उल्टे बैक साइड से हमने इस तरह से बनाना है एक सीधा और दो उल्टे एक सीधा एज स्टीच को उल्टा बनाएंगे यह देखिए यह हमारी सेकंड रो यहाँ पर ओवर हो गई अब देखिए थर्ड रो राइट साइड तीसरी सलाई सीधी तरब से पहला फंदा सीधा उतारेंगे एक फंदा उल्टा बनाएंगे दो फंदे सीधे बनाएंगे एक दो फिर एक फंदा उल्टा बनाएंगे दो फंदे सीधे बनाएंगे फिर एक फंदा उल्टा बनाएंगे दो फंदे सीधे बनाएंगे फिर एक फंदा उल्टा बनाएंगे एज स्टिच को सीधा बनाएंगे देखे इस तरह से हमने थर्ड रो बनानी है एक उल्टा दो सीधे एक उल्टा दो सीधे फोर्थ रो बैक साइड देखे जो फंदा हमें जैसा दिखाई देगा उसे हमने वैसे ही बनाना है एज स्टिच क तो ऐसे उल्टा उतारेंगे एक फंदा सीधा बनाएंगे दो फंदे उल्टे बनाएंगे जैसे हमने सेकंड रो बनाई थी वैसी हमने फोर्थ रो बनानी है देखे जो फंदा हमें जैसे दिखाई देगे देखे एक फंदा सीधा है इसे सीधा बनेंगे दो फंदे उल्टे है इन्हें उल्टा बनेंगे फिर एक फंदा सीधा दो फंदे उल्टे फिर एक फंदा सीधा ऐस्टीज को उल्टा बनेंगे यह हमारी 4th रो यहाँ पे सरी इस तरह से 4th row हमने complete करनी है 5th row 5th row फिर से हमने 1st row जैसे बनाना है जो फंदा हमें जैसे दिखाई देगा उसे वैसे ही बनाना है stitch को उतारेंगे 1 फंदा उल्टा 2 फंदे सीथे फिर 1 उल्टा और 2 सीथे तो इस तरह से 5 सलाई हमने बनानी है जो फंदा हमें जैसे दिखाई देगा उसे हमने वैसे ही बना है इस तरह से 5th row हमारी देखिए complete होगी 6th row back side बहुत आसान है पहला फंदा उल्टा उतारेंगे इसके बाद धागा पीछे कर देंगे पूरी सलाई सीथी बनेंगे सारे फंदे सीथे बनाने है एक एक करके केवल एस्टीच उल्टा बनाना है बस देखिए इसी तरह से 6 सलाईयों का टोटल डिजाईन है देखा कितना आसान डिजाईन है फिर से हमने यहां से 1st row लगानी है जैसे हमने 1st row बनाई थी एक एस्टीच को छोड़के एक उल्टा दो सीदे एक उल्टा दो सीदे पूरी फिरस्ट उसे इसे 6 रो तक बार बार रिपीट करेंगे तो यह डिजाईन देखिए कितना ना खुबसूरत लग रहा है बनाने में देखा आपने कितना आसान है आप बार बार इस इन 6 रो को रिपीट करिए और यह डिजाईन आपका बनता हुआ जाएगा तो फ्रेंट्स अगर आपको उडियो पसंद आई हो तो प्लीज लाइक ज़रूर करें वीडियो को और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें झाल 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 थाएगा